नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं मोटा भाई की मिनिस्ट्री पर। मोटा भाई की मिनिस्ट्री तो आप जानते ही होंगे, ministry of home affairs. Ministry of home affairs पर ये आरोप लगाया है दो बड़े लोगों ने। कौन? पहला बड़ा व्यक्ति है आ, ममता बनर्जी। ममता बनर्जी ने मोटा भाई पर आरोप लगाया है कि आपकी मिनिस्ट्री chrismas पर भी गरीबों को नहीं छोड़ रही है, खास तौर से वो गरीब जिन गरीबों की मदद मिशनरी करती है। दूसरा आरोप लगाने वाले हैं आ, हम सभी जान रहे हैं शशि थरूर, बहुत लंबे समय तक विदेशों में रहे, तो शशि थरूर ने भी आरोप लगाया है, थरूर ने भी आरोप लगाया है कि भाई ये शॉकिंग है, सरकार किस हद तक जा रही है, सरकार गरीबों को मार देना चाहती है, सरकार मिशनरी का पैसा नहीं आने दे रही है। देश में मिशनरी चैरिटी वर्क करती हैं, देश में मिशनरी गरीबों की मदद करती हैं, देश में मिशनरी के लोग काम करते हैं, उसको सैलरी मिलती है, और मोटा भाई की मिनिस्ट्री उनको सैलरी से वंचित कर रही है। जो पेशेंट एडमिट हैं अस्पतालों में, उन पेशेंटों को दवा नहीं मिल पा रही है, और खासतौर से chrismas के समय पर भी नहीं छोड़ा, तो कम से कम chrismas पर तो छोड़ देते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ चैरिटी यानी ministry sorry missionary of charity, ऐसा मिशनरी ऑफ चैरिटी नाम से चैरिटी करने वाले को संस्थान जो Mother teresa के नाम से चलते हैं, उन्होंने एक आरोप लगाया है। उन्होंने आरोप ये लगाया है कि FCRA, आपको सबको पता ही होगा कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेटरी एक्ट है, जिसमें केंद्र सरकार ने एक नियम बनाया था और केंद्र सरकार ने ये कहा था कि एसबीआई का अकाउंट, अगर आप फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेते हैं, विदेशों से पैसा लेते हैं, तो फिर आपको वो पैसा Delhi में एसबीआई का अकाउंट खोलना पड़ेगा और एसबीआई का अकाउंट खोलकर उसमें ही वो पैसा लाया जा सकता है, वो सीधे लोगों के सीधे मिशनरी के अकाउंट में नहीं जाएगा, ताकि उसका ऑडिट हो सके और सरकार उनसे पूछ सके ऑडिट रिपोर्ट कि आपके पास जो विदेशी पैसा आया है वो विदेशी पैसा आपने किस मद में खर्च किया है और उसका हिसाब दीजिए। आपको याद होगा कि केंद्र में 2014 में मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनी थी। उस सरकार ने उस समय सवाल किया था कि भारत में जितनी एनजीओ चलती हैं वो रिटर्न फाइल करें, खासतौर से जिनका विदेशी फंडिंग आती है वो रिटर्न फाइल करें और सरकार को बताएं कि उनके पास जो भी पैसा आया है उसका उन्होंने खर्च कहाँ किया। अगर आप नहीं बता पाते हैं तो आपकी एनजीओ की मान्यता रद्द कर दी जाएगी। और उसी क्रम में बीसियों हजार एनजीओ देश में बंद कर दी गई थी, वो रजिस्टर्ड थी रजिस्ट्रार के पास, वो नियत समय के अंदर रिप्लाई नहीं दे पाई थी और रिप्लाई न दे पाने के अंदर यानी कि वो हिसाब नहीं दे पाई थी कि जो विदेशी फंड उनके पास आए वो खर्च कहाँ किए। इसके कारण उस समय नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने उन पर सब पर बैन लगा दिया था और उनसे हिसाब मांगा था, हिसाब नहीं बता पाए तो वो सब बंद हो गई। इस क्रम में आपको याद होगा कि बड़ी-बड़ी ग्रीन पीस FOUNDATION जैसी एनजीओस जो विदेशों से पैसा लेती थी और भारत में तमाम तरह के चैरिटी के नाम से पैसा लगाती थी, ग्रीन पीस भी भारत छोड़कर चला गया था। आरोप ये लगाया था ग्रीन पीस ने कि भारत सरकार मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स हमको काम नहीं करने दे रही है, विदेशों से जो मेरे लिए पैसा आता है वो पैसा रिलीज नहीं होने दे रही है और हमको लोगों की मदद यहाँ नहीं करने दे रही है। अब missionary of charity Mother Teresa के नाम से चलती, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि 2014 में सरकार बैठने के बाद शशि थरूर भी प्रश्न कर रहे हैं और ममता बनर्जी भी प्रश्न कर रही है, कांग्रेस भी प्रश्न कर रही है। तो मुझे समझ नहीं आता कि इन लोगों को ये बात क्यों नहीं समझ में आ रही कि 2014 में सरकार, केंद्र में सरकार बैठने के बाद अब भारत में कोई बिना इलाज के नहीं मरता और भारत में कोई भी भूखे पेट नहीं मरता। 5 लाख तक का गरीबों का बीमा कर दिया गया है, उनको सरकारी इलाज मिलता है और साथ में ही ये जो खाने की व्यवस्था है वो तो ये एपिडेमिक आने के बाद सबको मिली है, लोग बेच बेचा तक है, ऐसी भी सूचनाएँ, और वैक्सीन भारत में फ्री मिल रही है। तो जो मिशनरी का काम है, जो मिशनरी कहती है, वो दो काम करती है, एक इलाज पर पैसा बहुत खर्च करती है और गरीबों को भोजन पर पैसा बहुत खर्च करती है, शेल्टर हाउस बनाती है। अब केंद्र की सरकार ने शेल्टर हाउस तो छोड़ दीजिए, गरीबों को मुफ्त में मकान पच्चीसों लाख दे दिए देश में, फ्री इलाज 5 लाख रुपए तक की व्यवस्था कर दी और ऊपर से खाने पीने की भी व्यवस्था कर दी। तो फिर मुझे समझ नहीं आ रहा कि आखिर अब मिशनरी ऑफ चैरिटी का काम भारत में क्या रह गया। मुझे लगता है मिशनरी ऑफ चैरिटी क्यों नहीं अफगानिस्तान में काम करके देखती है कुछ दिन, क्योंकि अफगानिस्तान में बहुत सारा चिल्ला रहे हैं लोग और पाकिस्तान भी चिल्ला रहा है कि अफगानिस्तान में साहब लोग मर रहे हैं, वहां लोगों की मदद नहीं हो रही। तो ये जो Mother teresa के नाम से देश में काम चल रहा है, इनको सबको क्या समस्या है? ये क्यों नहीं अफगानिस्तान चले जाते, ये क्यों नहीं सूडान चले जाते, ये क्यों नहीं अल्जीरिया चले जाते, ये ये क्यों नहीं अफ्रीकन देशों में चले जाते जहां बहुत गरीबी है, लोग भूखों मर रहे हैं। पाकिस्तान में भी उनको काम करना चाहिए, पाकिस्तान में लोग भूखों मर रहे हैं भाई, उनका रुपया डॉलर के मुकाबले 200 रुपए में पहुंच गया है।
लेकिन साहब ये मिशनरियां वहां नहीं काम करती, ये भारत में काम करती हैं। कारण क्या? और कहती हैं हम सेवा करते हैं लोगों की। शशि थरूर ने जो ऑब्जेक्शन लगाया या जो ममता बनर्जी ऑब्जेक्शन लगा रही हैं, वो ये कह रही हैं ममता बनर्जी कि भाई हजारों पेशेंट अस्पताल में एडमिट हैं, लोग भूखों मर रहे हैं, सैलरियां देने के लिए पैसे नहीं है, और FCRA के कानून में मिशनरी के अकाउंट फ्रीज कर दिए गए हैं और FCRA रिन्यूअल उनको नहीं मिल रहा है, सेवा कर रहे हैं। अब सेवा किसको कहते हैं ये समझना चाहिए। सेवा, आ, हम अगर ये कहें कि सेवा उसको कहनी चाहिए जिसका हमें फल नहीं चाहिए, लेकिन जिसका फल चाहिए, जिसके जिस जिस जो हमें किसी लालच के तहत हम कर रहे हैं, अपनी फिजा बनाने के लिए, अपना महत्व बढ़ाने के लिए, समाज में दिखाने के लिए, समाज में पॉलिटिक्स करने के लिए या अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए, ये सब कुछ कर, करने के लिए अगर हम सेवा कर रहे हैं तो क्या वाकई में वो सेवा है? सेवा तो मुझे लगता है कि वो है जिसका हमें कुछ प्रतिफल नहीं चाहिए। हमने जो समाज से लिया है उसको समाज को देना है, उसको धर्म कहते हैं। जो हमने इस देश से लिया, संस्कृति से लिया, उसको वापस देना ही धर्म कहते हैं। लोगों से जो हमने लिया उनको जो हम दे रहे हैं उसको हम चैरिटी कह सकते हैं या लोगों की मदद करते हैं चैरिटी कह सकते हैं। तो मुझे समझ ही नहीं आया कि ये क्या कर रहे हैं। सेवा अगर आपको देखनी है तो मैंने एक पूरा लेक्चर सेवा का रिकॉर्ड किया था, या फिर आपको वाकई में देखना है कि सेवा कौन करता है तो सेवा गाथा डॉट ओ आर जी, ये मैंने वेबसाइट अभी पीछे ही आ, उस कार्यक्रम का मैं मुख्य अतिथि था और उस साइट पर मैंने देखा जो उन्होंने मुझे बताया, जो उन्होंने किस्से बताए, कहानियां बताई, पुराने कथानक बताए, गाथाएं बताई, उसमें पता लगा कि वाकई में जो चैरिटी, वाकई में चैरिटी करने वाले लोग हैं, जो कर्म करने वाले लोग हैं, वो कभी एक्सपेक्ट नहीं करते कि हमें कुछ मिलना चाहिए। ये तो अलग से संस्था ने कहा कि हम देश को बताएंगे कि देश की मदद करने वाले, लोगों की मदद करने वाले कौन है, लेकिन उन लोगों ने कोई एक्सपेक्टेशन कभी नहीं रखी। यहाँ तक कि उन संस्थाओं में वो गुप्त दान करते हैं और गुप्त तरीके से लोगों की मदद करते हैं, किसी प्रकार की कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होती। रात में उठते हैं, कंबल इकट्ठे करते हैं और जाड़े में लेटे हुए लोगों को उड़ा देते हैं। रात में उठते हैं, जहां बारातों में खाना बचता है उनको लेकर आते हैं, 2 घंटे के अंदर गरीब घरों में बांट देते हैं। और इस तरह के बहुत सारे काम वो करते हैं, स्वावलंबन करते हैं। फिर ये आखिर मिशनरी की इस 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 इंस्टीट्यूट ने ये ऑब्जेक्शन लगाए क्यों, उसको भी जानना जरूरी है। हुआ क्या कि गुजरात के अंदर बहुत सारे ऑब्जेक्शंस लगाए गए और ये ऑब्जेक्शन ये लगाए गए कि साहब ये जो मिशनरियां हैं, ये मिशनरियां लोगों की मदद के नाम से लोगों को आकर्षित करती हैं, फिर उनको कन्वर्ट करके क्रिश्चियन बनाती हैं। अब जैसा मैंने कहा कि अगर आप कुछ प्रतिफल चाहते हैं कन्वर्जन करने के उद्देश्य, तो ये Mother teresa कभी संत नहीं हो सकती। संत तो देता है, कभी उसको एक्सपेक्ट नहीं करता। लेकिन संत जब एक्सपेक्ट करे कि आप कन्वर्ट हो जाइए, ईसाई हो जाइए, तो फिर वो क्या संत है? क्या उनको संत की उपाधि दी जा सकती है? और ये इसको क्या सेवा कहते हैं? इसको लालच कहते हैं, इसको फ्रॉड कहते हैं, इसको देश में कन्वर्जन कहते हैं, इसको देश को बर्बाद करना कहते हैं, इसको इसमें देश को तोड़ना कहते हैं। ये सब काम ये लोग करते हैं। ये ऑब्जेक्शंस लगाए गए। गुजरात में एक मुकदमा लिखा गया और रिलीजियस कन्वर्जन एक्ट के तहत लिखा गया। उसमें मुकदमे में ये कहा गया कि एक कैंप जिसमें कुछ बच्चियाँ रहती थी, उन बच्चियों को ये लोग खाना वाना देते थे, शेल्टर हाउस बनाकर रखा था। फिर उन बच्चियों को प्रेशर बनाया गया कि तुम लोग ईसा मसीह की प्रार्थना करो, रोज सुबह उठ के प्रेयर करो और ईसा मसीह की प्रार्थना करके उनकी आराधना करो और ये करवाकर ईसा के किस्से बताओ, किस्से सुनो, किस्से सुनाओ, ये करो वो करो, ये करके उनका कन्वर्जन करना चाहते थे, उनको क्रिश्चियन बनाना चाहते हैं। एक भारत में बहुत बड़ी समस्या है और वो समस्या ये है कि जो बच्चे अनाथ रहते हैं उन बच्चों को ये मिशनरियां ले जाती हैं इस नाम से कि हम इनको पालन पोषण करेंगे, उन बच्चों को वो ईसाई बना देते हैं। भारत में पैदा होने वाला बच्चा तो स्वाभाविक रूप से हिंदू ही होना चाहिए। आपको अगर वाकई में मदद करना है तो उनको मिशनरी की प्रेयर नहीं करवानी है, वो अपनी मर्जी से पूजा पाठ करें, आप उनकी केवल मदद करिए, बाकी वो सब उनके ऊपर छोड़ दीजिए। लेकिन उनका उद्देश्य तो होता है कन्वर्जन करना, इसलिए वो उन बच्चों को ले जाते हैं, उनकी भरण पोषण की व्यवस्था करते हैं और उसके बाद उसको कन्वर्ट कर लेते हैं। ये उनका फाइनल उद्देश्य होता है। इसी बात को लेकर एफआईआर दर्ज हुई। पार्लियामेंट में भी ये बात उठी, एक सांसद ने उठाई कि भाई ये मिशनरियां ये करती हैं, इन पर कुछ करिए। हुआ क्या कि अक्टूबर में ये मदर, Mother teresa की चैरिटी का जो इंस्टीट्यूट है, मिशनरी ऑफ चैरिटी, इसने FCRA रिन्यूअल डाला। 31 अक्टूबर का उनका खत्म हो रहा होगा। सरकार ने उसको रिव्यू इन एप्लीकेशन इन एफआईआर के आधार पर उसको रिव्यू पर डाल दिया कि भाई इनका रिव्यू करो कि वाकई में इनका उद्देश्य क्या है, ये क्यों पैसा खर्च करते हैं। लेकिन तब तक जब तक वो रिव्यू होगा तब तक 3 महीने के लिए इनका FCRA एक्सटेंड कर दिया गया 31 दिसंबर 2021 तक के लिए। अब chrismas के समय पर चूंकि खूब सारी भीड़ होती है, खूब सारे लोग सिंपैथी दिखाते हैं, कुछ जिंगल बेल बनते हैं, तो कुछ अ, हमारे यहाँ तो भगवान बनाते हैं बच्चों को, अ, कभी राम का रूप, कभी कृष्ण का रूप, कभी दुर्गा का रूप, कभी पार्वती का रूप, ऐसे रूप बनाकर उनको, उनको करवाते हैं त्योहार पे। लेकिन इनके यहाँ क्या है, उसको सांता क्लॉज बनाते हैं या उसको जिंगल बेल बनाते हैं और उसको कार्टून बना देते हैं। तो अब ये कार्टून बनाकर खूब सारे काम चल रहे होंगे जिंगल विंगल बेल के, और, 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 और ये जो, जो वो बड़ी टोपी लगाकर करते हैं, क्या बोलते हैं उसको, जो भी, अब इन बच्चों के सामने या लोगों की जो भीड़ इकट्ठी होती है, लोगों की सिंपैथी होती है, उनके सामने ये बात रखी कि भाई FCRA में हमारे रिन्यूअल नहीं कर रहे हैं होम मिनिस्ट्री। तभी इन लोगों ने चिल्लाना शुरू कर दिया। खास बात क्या है, 25 दिसंबर की बात थी और सरकार ने एक्सटेंशन इकतीस दिसंबर तक का कर रखा है। जैसे ही इन्होंने कहा तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, मोटा भाई की मिनिस्ट्री ने जवाब दे दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई रिजेक्शन नहीं आया है, बस रिव्यू पर रखा कि वाकई में जो इनके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाए गए हैं ये, ये चैरिटी कर रहे हैं या कन्वर्जन कर रहे हैं, इसका इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। इन्वेस्टिगेशन जब तक कंप्लीट नहीं होता तब तक के लिए तीन महीने के लिए एक्सटेंशन कर दिया। परमानेंट एक्सटेंशन नहीं किया गया क्योंकि एप्लीकेशन करने पर परमानेंट एक्सटेंशन अभी हो नहीं सकता क्योंकि इस पर ऑब्जेक्शन है। अब इनका मानना था कि हमने एप्लीकेशन लगाई तो उसको लंबे समय के लिए एक्सटेंड कर देना चाहिए एक ही बार में। विदेशी पैसा आता है, हम विदेशी पैसा से चैरिटी करते हैं। सरकार कह रही है कि विदेशी पैसे से आप चैरिटी नहीं करते, विदेशी पैसे से आप नुकसान करते हैं, आप देश का नुकसान करते हैं, आप कन्वर्जन करते हैं। ये एलिगेशंस लगाए गए। तो इस मामले में सरकार के ऊपर क्रिश्चियन chrismas प्रेशर बनाया जाए, विश्व के संस्थान इनसे कहें, विश्व के दूसरे कंट्री, क्रिश्चियन कंट्री इनसे कहें कि साहब आप इनको, हम इनको मदद करना चाहते हैं chrismas पर और आप उनको रोक रहे हैं, ठीक नहीं है। इसलिए ये एलिगेशन लगाया गया, जबकि इसमें कोई सत्यता नहीं। एसबीआई का कहना था, यह जहां वो अकाउंट था, एसबीआई का कहना था, एसबीआई ने कोई इन पर ऑब्जेक्शन नहीं लगाया, इन्होंने स्वयं एप्लीकेशन देकर यह कहा मिशनरी ने कि हमारा अकाउंट फ्रीज कर दिया जाए जब तक वो सरकार अप्रूवल ना दे दे। एसबीआई का कहना है एप्लीकेशन साइड, और होम मिनिस्ट्री का कहना है कि हमने कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाया, हमने तीन महीने के लिए एक्सटेंशन किया, जब तक इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तब तक के लिए। अब सवाल पैदा होता है कि जो FCRA की कानून के तहत पैसा भारत में आता है, वो पैसा क्यों सीधा FCRA अकाउंट से भी ट्रांसफर हो? मैं तो कहता हूं कि चैरिटी का पैसा एक चैरिटी का अकाउंट खोल देना चाहिए, जिसको भारत की मदद करनी है वो भारत को पैसा दे दे, भारत सरकार को, भारत सरकार को रेफरेंस दे दे कि भाई हम यहां खर्च करना चाहते हैं। जो लोग भी कुछ काम करके आते हैं, चैरिटी का काम कर रहे हैं, वो क्लेम करें और रिलीज करवा लें पैसा। ये क्लेम करें लगाकर ऑब्जेक्शन, ये अपना पूरा डिटेल जैसे सरकारी सैलरी मिलती है कि भाई हमारे मद में इतना पैसा आपको आया है, मेरे लिए रेफर किया गया है, हमने ये काम कर लिया है, वो पैसा हमको रिलीज कर दिया जाए। कितना अच्छा होगा। सरकार अगर ऐसा कर पाती है या सरकार ऐसा आदेश दे पाती है तो आप सोच लीजिए कि आपको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, मुस्लिम यूनिवर्सिटी, मुस्लिम मदरसों के लिए पैसा विदेशों से चलता है, वो पैसा सीधा संस्थान में ना जाकर सरकार के पास आएगा। सरकार के सामने संस्थान क्लेम करेगा, मदरसा क्लेम करेगा, हमने ये ये कर लिया और उसका डॉक्यूमेंटेशन ये है, तो हम पैसा रिलीज कर देंगे जैसे कोर्ट से रिलीज होता है।
लेकिन आपके अकाउंट में सीधा क्यों जाए, FCRA अकाउंट में भी आपका सीधा क्यों जाए? मुझे लगता है कि इस पर अभी संशोधन की फिर आवश्यकता है कि पैसा सीधा एक नेशनल पूल में आना चाहिए। नेशनल पूल में लोग जो काम कर रहे हैं वो क्लेम करना चाहिए, सरकार उसको क्रॉस चेक करके अप्रूवल देगी। और चैरिटी तो जो पैसा देने वाला है वो चैरिटी पर पैसा देने वाला भारत सरकार को चैरिटी कर दे, भारत सरकार उस पर चैरिटी का एक फंड बना देगी, चैरिटी फंड से चैरिटी इंस्टीट्यूशंस को, एनजीओ को मदद करना शुरू कर देगी। लेकिन कौन सी एनजीओ को जाए ये सरकार तय करेगी और उनका क्रॉस ऑडिट हो ये भी सरकार तय करेगी। तो मुझे लगता है कि उससे अच्छा प्रभाव पड़ेगा। लेकिन इनको तो राजनीति करनी थी, शशि शशि थरूर को भी राजनीति करनी थी और ममता बनर्जी को भी chrismas की राजनीति करनी थी। विश्व को ये बताना था कि भारत सरकार chrismas के समय पर भी लोगों के दुख दर्द नहीं समझती, अत्याचार करती है और ये जो क्रिश्चियन है और मुसलमान है उनके विरुद्ध खड़ी हो जाती है। मुझे लगा कि बड़ा अच्छा डिसीजन जो जो लिया है, बड़े माइंड पूर्वक मोटा भाई की मिनिस्ट्री ने लिया, वो आपको बता दूं, इसलिए आपको बताया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।